हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का इस लाइव सेशन में। तो जल्दी से सभी लाइव आ जाइए और बताइए कि कैसे हैं सभी बच्चे। Good evening everyone, good evening to all. याद रखना ये आपकी बोर्ड स्पेशल क्लास है, आपको आपके एग्जाम्स में जो भी इंपॉर्टेंट चैप्टर्स आने हैं वही सब कवर कराया जाएगा, इसीलिए जल्दी से सभी लाइव आ जाओ और क्लास को पूरा सुनना, मतलब कि शुरू से लेके एंड तक आपको पूरी क्लास अटेंड करनी है। ये UP board special क्लास है और आपका एग्जाम सबसे पहला हिंदी का ही है, इसीलिए बहुत ध्यान से पढ़ाई करना, ठीक है। आज हम एक ऐसा टॉपिक पढ़ने वाले हैं जिसमें से एक ना एक दोहा तो आपके एग्जाम में आएगा ही आएगा, तो ध्यान से पढ़ना। Good evening everyone, good evening. तो जल्दी से सब लोग लाइव आ जाओ और बताओ कि आपकी क्लास कैसी, सॉरी आपके एग्जाम्स की तैयारियां कैसी चल रही हैं। Good evening everyone, good evening. आगे सारे बच्चे लाइव? मैं ठीक हूं बेटा, आप बताओ आप कैसे हो? Good evening, good evening. अच्छा, आपका रजिस्ट्रेशन नंबर आ गया, वेरी गुड। चलो ध्यान से समझना सुनना, ठीक है। आज हम पढ़ने वाले हैं सूरदास के पद, और याद रखना अगर हम कोई कवि के दोहे पढ़ रहे हैं या कविताएं पढ़ रहे हैं तो हमें उसके लिए क्या करना है, कवि के बारे में जानना जरूरी है, ठीक है। गुड इवनिंग बेटा, गुड इवनिंग एवरीवन। चलो स्टार्ट करते हैं आज का मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसका शीर्षक है सूरदास के पद। अब इसके राइटर कौन है, नाम से ही समझ में आ गया होगा कि सूरदास ने इन दोहों को लिखा है, ठीक है। आप एक बात याद रखना कि जो सूरदास है वो कैसे थे, कृष्ण भक्ति धारा के कवि थे, यानी कि उनकी रचनाओं में हमेशा ही कृष्ण जी की महिमा, उनकी लीलाओं के बारे में आपको सुनने को मिलेगा और उनके बारे में आपको पढ़ने को मिलेगा। चलो अब सबसे पहले क्या पढ़ेंगे आज हम, किसी को आइडिया है कि आज की क्लास में हम लोग सबसे पहले क्या पढ़ेंगे? बेटा सब कुछ कराएंगे, गद्य खंड भी कराएंगे, एक दिन गद्य खंड करा देते, एक दिन काव्य खंड करा रहे हैं, क्योंकि आप बोर हो जाओगे ना वही वही पढ़ पढ़ के, ठीक है। चलो अच्छा ये बताओ, अब सबसे पहले हम लोग आज क्लास में क्या पढ़ेंगे? पता है ना, मैं हमेशा एक बार एक बात हमेशा कहती हूँ कि अगर आप कोई दोहे पढ़ रहे हैं, कोई कविता पढ़ रहे हैं तो उसके कवि का कवि परिचय पढ़ेंगे, ठीक है, याद रखना। हाँ वेरी गुड बेटा, वेरी गुड। चलो तो सबसे पहले हम बात करते हैं कवि के कवि परिचय की, यानी कि सूरदास जी का जन्म कब हुआ, उनकी जन्म तिथि क्या है, उनका जन्म स्थान क्या है, उनकी रचनाएं कौन कौन सी हैं, ठीक है। वेरी गुड बेटा। चलो तो ध्यान देना, लिखा है सूरदास जी का जन्म सन 1478 में, ठीक है। मैंने आज एक वीडियो बनाया है हिंदी हब चैनल पे, जिसमें आपको बताया है कि कैसे आपको कवि परिचय को याद रखना है, ठीक है, कैसे आपको क्या ट्रिक बताई गई है कि यार आप लोगों के भी सवाल होते होंगे कि इतने सारे कवि, इतने सारे कवयित्री होती है, हम किन किन के कवि परिचय याद रखेंगे, ठीक है। तो आज मैंने आप लोगों को एक ट्रिक बताई है, ध्यान से सब लोग वो वीडियो जरूर देखना, और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उस चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब भी करना, ठीक है। बेटा सबकी कमेंट्स देखे जा रहे हैं, ठीक है। चलो अब बातें बाद में, काम ज्यादा, ठीक है। लिखा है सूरदास जी का जन्म सन 1478 ईस्वी में आगरा मथुरा मार्ग पर स्थित रुनकता नामक गांव में हुआ था, ठीक है। याद रखना कब हुआ था इनका जन्म, जन्म तिथि है 1478, जन्म स्थान है रुनकता नामक गांव। कुछ विद्वान, अब विद्वानों में मतभेद है क्योंकि ये बहुत पहले आए हुए थे, तो कुछ विद्वान कहते हैं कि इनका जन्म हुआ था दिल्ली के निकट सीही नामक गांव में, ठीक है। अब सूरदास जी जन्मांध थे, जन्मांध का मतलब है वो जन्म से अंधे थे, फिर भी उन्होंने इतनी अच्छी अच्छी रचनाओं को लिखा है, ठीक है। बेटा चैनल का नाम है हिंदी हब, ठीक है, आप उसको सर्च कर सकते हो, ठीक है, बाद में आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, ठीक है। बेटा मेरा नाम प्रियंका है, और कोई डाउट है आपको? ठीक है, हाँ बेटा वो शुरू से ही अंधे थे, ऐसा कहा जाता है कि वो शुरू से ही अंधे थे। इस विषय में विद्वानों में अभी भी मतभेद है। इनको कृष्ण की बाल लीलाओं का, मानव स्वभाव का एवं प्रकृति का सजीव चित्रण किया है। अब पूछ लिया जाए कि इनकी भाषा कैसी थी, इनकी भाषा शैली कैसी थी, तो कैसी थी? इन्होंने कृष्ण की बाल लीलाओं का वर्णन किया है, साथ ही साथ मानव स्वभाव के बारे में बताया है और प्रकृति का भी सजीव चित्रण किया हुआ है। याद रखना, कवि की जन्मतिथि, उनका जन्म स्थान, उनकी रचनाएं और उनका का, उनकी काव्यगत विशेषताएं, ठीक है। चैनल का नाम है बेटा हिंदी हब, ठीक है, हिंदी हब बेटा मुझे पता है, ठीक है। चलो ध्यान दो, लिखा है। अब बात करते हैं उनकी रचनाएं, ठीक है। चैनल का नाम बता देते हैं पहले आपको, जिससे बच्चे कंफ्यूज नहीं होंगे बिल्कुल भी, ठीक है। चैनल का नाम है हिंदी हब, आप सर्च कर लो, ठीक है। हाँ, उनकी भाषा कैसी थी? उनकी भाषा थी ब्रज भाषा। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन थी, इसको ऐड करना, ठीक है। 5 नंबर का कवि परिचय एग्जाम में पूछा जाएगा, उसको बहुत ही व्यवस्थित तरीके से लिखना। ये सब मैंने आपको वीडियो में बताया है, ठीक है। चलिए अब देखते हैं उनकी रचनाएं कौन कौन सी थी। बहुत आसान है। सबसे पहले सूर सागर, ठीक है, सूर सारावली और साहित्य लहरी। इसके बारे में अगर आप थोड़ा सा अच्छे से लिखोगे तो ऐसा लिख सकते हैं कि श्रीमद् भागवत कथा के आधार पर रचित सूर सागर, ठीक है, के 1.25 लाख पदों में से अब लगभग 10,000 पद ही उपलब्ध बताए जाते हैं, जिन्होंने कृष्ण की, अब इन्होंने सूर सागर में क्या-क्या वर्णन किया है, ठीक है। हाँ बेटा, इसी तरह से सेम आपको जीवन परिचय लिखना है, ठीक है। कोशिश करो बेटा क्लास में टाइम से आओ, लेट किसी को नहीं होना है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीजें बताई जा रही हैं, ठीक है। हाँ बेटा, अगर ऐसी तरीके से पैराग्राफ बना के लिखोगे ना तो अगर पांच नंबर का क्वेश्चन आया है तो पांच नंबर ही आपको मिलेंगे, ठीक है। अब लिखा है इन्होंने अपनी लीला इनमें क्या बताया, कृष्ण की बाल लीला, उनके गोपियों के प्रेम, उनके गोपियों से विरह की बात है, ये सब इन्होंने बताया है। अब उनकी दूसरी रचना है सूरसारा, सूरसारावली, इसमें ग्यारह सौ सात पद है, यह सूरसागर का एक सार भाग है, ठीक है। फिर आता है साहित्य लहरी। तो अगर पूछ लिया जाए कि सूरदास की किन्हीं दो रचनाओं का नाम लिखिए, साथ ही साथ इनकी काव्यगत विशेषताएं बताइए, तो आपको बताना है इनकी काव्यगत विशेषताएं बता देना कि भाव पक्ष इनका कैसा था, कला पक्ष, इनने ब्रजभाषा का प्रयोग किया है, इन्होंने अपने पूरे काव्यों में, दोहों में सबसे ज्यादा वात्सल्य रस का प्रयोग किया है, ठीक है। फिर आपको बता देना है कि इनकी रचनाएं सूरसागर, सूरसारावली और साहित्य लहरी, ये इनकी रचनाएं हैं, ठीक है। किसी को कोई डाउट है यहाँ पर किसी कवि के कवि परिचय के बारे में? याद रखना जितने आपकी रचनाएं आप पढ़ रहे हैं, जिन जिन कवियों की आप कविताएं दोहे पढ़ रहे हैं, उन सबको एक कॉपी में उनकी रचनाएं, उनकी जन्मतिथि, जन्मदिन याद रख लेना, ठीक है। अच्छा, जीवन परिचय बेटा, जीवन परिचय आप डेढ़ पेज का लिखना। आपको एग्जाम में मान लो पांच नंबर का आ रहा है तो आप डेढ़ पेज का लिख देना, मान लो अगर दो नंबर का आ रहा है तो बहुत शॉर्ट लिखना, सिर्फ मेन मेन इंपॉर्टेंट बातें लिख देना, ठीक है। नंबर के हिसाब से डिसाइड होगा कि आपको लिखना कितना है, ओके। किसी को कोई डाउट है यहाँ पर तो जल्दी से पूछो, ठीक है। चलो, मुझे नहीं लगता किसी को कोई डाउट होगा क्योंकि हम लोग क्लास में सब कुछ बहुत डिटेल से पढ़ते आ रहे हैं। चलिए अब यहाँ पे ध्यान दीजिए, अब इनकी बात हो रही है इनका साहित्य में क्या स्थान है, हिंदी साहित्य में इनका क्या योगदान रहा है। लिखा है भक्त कवि सूरदास। अब इनको भक्त कवि क्यों कहा गया है? क्योंकि इनकी रचनाओं में सबसे ज्यादा कृष्ण के बारे में ही सुनना होता है। इनकी भक्ति कैसी थी, इनकी रचनाएं कैसी थी, भक्ति मार्ग की थी, मतलब उसमें सब कुछ भक्ति धारा के से जुड़ा हुआ था, ठीक है। चलो व्याख्या बेटा, व्याख्या बता रहे हैं, सब कुछ बता रहे हैं। लिखा है भक्ति कवि, भक्त कवि सूरदास का स्थान हिंदी साहित्य कार्य में सूर्य के समान ही है। कैसा है? सूर्य के समान। इसीलिए कहा गया है सूर सूर तुलसी ससी उड़ुगन केशवदास, अब के कवि खगोत सम जहते करत प्रकाश। तो यहाँ पे क्या बताया है कि इनकी रचनाएं कैसा करती हैं, हिंदी साहित्य में एक प्रकाश का काम करती है, ठीक है। हिंदी से डर लगता है बेटा आपको? डर क्यों लग रहा है बेटा? प्रियल बेटा बता, आपको डर क्यों नहीं लग रहा? क्या आपने साल भर पढ़ाई नहीं की? डर उन्हीं को लगता है जो पढ़ता नहीं है, ठीक है। अगर आप रेगुलर पढ़ते हो, प्रैक्टिस करते हो, अभ्यास करते हो, तो आपको डरने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, ठीक है। बहुत आराम से। अच्छा, मॉडल पेपर में तीन नंबर का है तो आप इतना लिखना जिसमें आपको तीन नंबर मिले, मतलब कि डेढ़ पेज, एक पेज से तो ज्यादा का ही लिख देना, ठीक है।
चलो अब बात करते हैं, हमारे दोहे सामने आ गए। चलो एक इंपॉर्टेंट बात, हम लोग दोहे पढ़ रहे हैं, इनकी व्याख्या पढ़ेंगे। अब उसको ध्यान से सुनना, इन्हीं दोहों में से क्वेश्चन आंसर्स पूछे जाते हैं, ठीक है। तो आपको क्या करना है, बहुत ध्यान से पढ़ना। जिसको डर लग रहा है, ठीक है, तो वो क्या करे, बहुत रिलैक्स हो जाए और ध्यान से क्लासेस अटेंड करे, अच्छे से पढ़ाई करे, ठीक है। डरने की कोई जरूरत नहीं है। हाँ बेटा, हाँ प्रियल, आपको एग्जाम से पहले मॉडल पेपर करवाएंगे, मैराथन भी होगी, मॉडल पेपर भी करवाया जाएगा। और जो जो टॉपिक्स, मुझे पता है कि कोविड के कारण आपके सिलेबस में सिर्फ 70% ही बचा हुआ है सिलेबस, तो वो सब कुछ कवर करेंगे, ठीक है। बस क्लास को बहुत ध्यान से सुनना, ठीक है। गुड इवनिंग बेटा, गुड इवनिंग। हम बहुत देर से आपसे कह रहे हैं गुड इवनिंग, सबको विश किया है मैंने। चलो अब बातें कम, पढ़ाई ज्यादा, एग्जाम टाइम है, अपना टारगेट सबको याद है कि नहीं बेटा? up board का एग्जाम 24 तारीख को है, 24 मार्च को आपका पहला पेपर है, वो भी हिंदी का, ठीक है। ठीक है बेटा, मुक्ति दूत भी बताएंगे, सब कुछ बताएंगे, लेकिन क्लास में आना है टाइम को और क्लास में पूरे टाइम रुकना है, यानी कि शुरू से लेके एंड तक रुकना है। चलो बातें कम काम ज्यादा, स्टार्ट करते हैं। पहला दोहा है, चरण कमल बंद हरि गई, चरण कमल बंद हरि राई। ध्यान रखना इनको अच्छे से सुनना है आपको। जाकी कृपा पंगु गिरी लंधई, अंधे को सब कुछ दर्शाई, अंधे को सब कुछ दर्शाई, बहरा सुने गैंग पुनी बोले, रंग चले सिर छत्र धराई, सूरदास स्वामी करुणामय, बार बार बंद तिही पाई। ठीक है, अब इसमें कौन सी भाषा का प्रयोग हुआ है? आपको ये भाषा थोड़ी सी कठिन क्यों लगेगी? क्योंकि इसमें ब्रज भाषा का प्रयोग हुआ है। ठीक है, अच्छा छह नंबर का है, ठीक है, हाँ वेरी गुड बेटा। इस दोहे में जो कवि सूरदास है वो तुलसीदास के चरणों की वंदना करते हैं, उनकी वंदना करते हैं। इसका अर्थ होगा, इसका भावार्थ होगा। अरे सबसे इंपॉर्टेंट बात तो हम लोग भूल ही गए, एक बात ध्यान से सुनना, अगर आप कोई दोहा पढ़ रहे हैं, कोई कविता पढ़ रहे हैं, तो आपको सबसे पहले उसका प्रसंग लिखना होगा, उसका संदर्भ लिखना होगा। ठीक है, अब बात करते हैं इसका संदर्भ क्या होगा। तो यह कविता हमारी पाठ्य पुस्तक से ली गई है और इसके रचयिता सूरदास जी हैं। ठीक है, अब आते हैं हम प्रसंग पे। तो प्रसंग में आपको बताना पड़ता है कि इस कविता में कवि ने क्या बताया अथवा किसका वर्णन किया है। तो इस पूरी कविता में कवि ने श्री कृष्ण की महिमा का वर्णन किया है, उनका महिमा के गुणगान गाए हैं। ठीक है, चलो ध्यान रखो, लिखा है चरण कमल बंद हरि गई। यहाँ पे जो जो सूरदास है, सॉरी, यहाँ पे जो सूरदास है वो श्री कृष्ण के चरणों की वंदना कर रहे हैं। ध्यान रखना, तुलसीदास नहीं है, सूरदास है। ठीक है, अच्छा, भाव पक्ष कला पक्ष क्या होता है बेटा? भाव पक्ष का मतलब है जो, जो कवि के जो दोहे हैं उनमें कैसी भावना दिखाई गई है, ठीक है। इसमें आप देखेंगे तो इसमें वात्सल्य रस दिखाया गया है और साथ ही साथ इसका कला पक्ष होगा कि इन्होंने ब्रज भाषा का प्रयोग किया है और छंदों का प्रयोग किया है, सवैया छंद और कवित्त छंद का प्रयोग किया है। ये होगा इनका भाव पक्ष और कला पक्ष। अब पहला दोहा है लिखा है, इसमें जो सूरदास है वो श्री कृष्ण के चरणों की वंदना करते हुए कहते हैं कि श्री कृष्ण की भक्ति अगर जो भी कर ले वो कैसा हो जाए, वो होता है जाकी कृपा पंगु गिर गई। अगर श्री अगर श्री कृष्ण की कृपा उनके भक्तों पर पड़ जाए तो जो अपाहिज है, पंगु, पंगु मतलब होता है अपाहिज होना या फिर लंगड़ा, लंगड़ा भी गिरी, गिरी यानी कि पर्वत को पार कर ले जाए। जो व्यक्ति श्री कृष्ण की वंदना में उनकी भक्ति में लीन हो जाता है, भले ही वो क्या हो, लंगड़ा हो, वो पर्वतों को भी पार कर लेता है। अंधे को सब कुछ दर्शाई और अंधे व्यक्ति को भी सब कुछ दिखाई देता है। फिर लिखा है बहरा सुनी गैंग पुनी बोले, और बहरे को भी सुनाई देने लगता है और जो गूंगा व्यक्ति है वो भी बोलने लगता है। रंग चले सिर छत्र धराई, और रंग, रंग यानी कि जो बहुत ज्यादा गरीब होता है उसके सर पे भी छत हो जाती है, वो भी राजा बन जाता है। सूरदास स्वामी करुणा में बार बार बंदती ही पाई, और जो सूरदास जी है वो श्री कृष्ण की बार बार वंदना करते हैं, उनको बार बार नमन करते हैं, ठीक है। चलो अब इसकी व्याख्या को बहुत अच्छे से ध्यान से समझना, कोशिश करना अच्छे से समझ लो, इसी से क्वेश्चन आंसर्स पूछे जाएंगे। अगर नोट करना है तो नोट भी कर लेना, ठीक है। अब लिखा है सूरदास श्री कृष्ण के कमल रूपी चरणों की, यहाँ पे वो क्या हो रही है, कमल रूपी चरण बता रहे थे। यहाँ पे अलंकार कौन सा होगा, तुलना हो रही है तो होगा यह आपका उपमा अलंकार, ठीक है। हाँ वेरी गुड बेटा, यह पंक्ति हम यहाँ का संदर्भ याद रखना, संदर्भ क्या होगा और प्रसंग क्या होगा। वेरी गुड कृष्णा। चलो अब नहीं बेटा, यहाँ पे होगा आपका उपमा अलंकार। लिखा है सूरदास श्री कृष्ण के कमल रूपी चरणों की वंदना कर रहे हैं और क्या कह रहे हैं कि जिस पर भी, जिस भक्त पर भी श्री कृष्ण की कृपा हो जाए तो लंगड़ा व्यक्ति भी पर्वतों को लांघ देता है, मतलब पर्वत पार कर लेता है, और अंधे व्यक्ति को भी सब कुछ दिखाई देने लगता है। फिर लिखा है कि इन चरणों के यानी श्री कृष्ण की भक्ति के अनोखे प्रभाव के कारण जो बहरा व्यक्ति होता है उसको भी सुनाई देने लगता है और जो गूंगा व्यक्ति होता है वो बोलने लगता है। वो सब क्यों? कृष्ण की महिमा के कारण। किसी दरिद्र व्यक्ति पर श्री कृष्ण को की जो बहुत गरीब होते हैं, दरिद्र होते हैं, अगर उन पर श्री कृष्ण की कृपा पड़ जाए तो वो व्यक्ति क्या होता है, राजा बनकर अपने सिर पर राज छत्र धारण कर लेता है। तो यहाँ पे उन्होंने श्री कृष्ण की भक्ति की विशेषताएं बताई हैं कि अगर कोई व्यक्ति सच्चे मन से श्री कृष्ण की भक्ति करता है तो उसको इतनी सारी विशेषताएं, इतने सारे लाभ मिलते हैं। जो अंधा होता है वो देखने लगता है, जो गूंगा होता है वो बोलने लगता है। और लास्ट में लिखा है कि सूरदास जी कहते हैं कि ऐसे दयालु प्रभु श्री कृष्ण के चरणों की मैं बार बार वंदना करता हूँ। ऐसे दयालु प्रभु श्री कृष्ण के चरणों की मैं उनको बार बार नमन करता हूँ, उनकी बार बार वंदना करता हूँ। ठीक है, चलिए अब हमारा अगला दोहा है। ध्यान रखना, पहले दोहे में क्या बताया गया था? श्री कृष्ण की भक्ति की महिमा बताई गई थी। ठीक है, कि अगर हम उनकी महिमा करते हैं, उनका उनके उनके चरणों की वंदना करते हैं तो हमारे जीवन में कितने सारे बदलाव आ जाएंगे। ठीक है, हाँ वेरी गुड, ये तो अच्छी बात है। इसको याद करना नहीं है, रटना नहीं है किसी को, बस अच्छे से समझ लो, एक एक लाइन को समझ लो। अगर एग्जाम में आ जाए ना तो बिल्कुल फटाक से लिख देना, वो भी कैसे, संदर्भ और प्रसंग के साथ ही लिखना है। ठीक है बेटा, सबकी कमेंट्स देखे जा रहे हैं। हाँ, अलंकार भी पढ़ाएंगे, सब कुछ पढ़ाएंगे। अभी ध्यान दो क्लास पे क्या चल रहा है। लिखा है अविगत गति कछु कहत ना आवे। यहाँ पे पहला दूसरा दोहा है, अविगत गति कछु कहत ना आवे, ज्यों गूगे मीठे फल को रस, अंतर्गत ही भावे, परम स्वाद सबहि सुनिरंतर, अमित तोष उपजावे। बन बानी को अगम अगोचर, मन बानी को अगम अगोचर, सो जाने सो पावे। रूप रेख गुण जाति जुगति बिनु, रूप रेख गुण जाति जुगति बिनु, निरालंब कित धावे। सब विधि अगम विचार हिताते, सूर सगुन पद गावे। और इसमें इस दोहे में बताया गया है कि कैसे हम निर्गुण ब्रह्म की भक्ति करते हैं। निर्गुण जो हमें दिखाई नहीं देते, जिनकी हम अपने मन में उनकी मूर्ति बना लेते हैं और फिर उनको मानने लगते हैं। लिखा है अविगत गति कछु कहत ना आवे, और ये जो अविगत गति होती है वो कुछ कहते ही कह, वो कुछ कहती नहीं है। मतलब ये जो निर्गुण भक्ति होती है इसके कोई बोल नहीं होते, इसके कोई शब्द नहीं होते। ज्यों गूंगे मीठे फल को रस अंतर्गत ही वो भावे। जिस प्रकार जो गूंगा है वो मीठे फल खा रहा है तो अग, तो उस फल का, उसकी फल की अच्छाई का वर्णन वो अपने मन में ही कर सकता है, बस वो उसका अनुभव कर सकता है। वो लोगों को उस फल के उसके अनु, उसके स्वाद के बारे में बता नहीं सकता। वैसे ही परम स्वाद सबहि सुनिरंतर अमित तोष उपजावे, मन बानी को अगम अगोचर। अब इसमें आप पूरे दोहे में सिर्फ यही बताया गया है कि अगर हम निर्गुण ब्रह्म की उपासना करते हैं तो हमारा जीवन बहुत अच्छा हो जाएगा, लेकिन हम अपने जीवन के बारे में, हम इस भक्ति के बारे में जो अनुभव होता है वो हम लोगों तक नहीं बता सकते। इसकी व्याख्या को समझना बहुत ध्यान से। लिखा है निर्गुण ब्रह्म की उपासना का आनंद। अगर हम निर्गुण ब्रह्म की उपासना करते हैं तो उससे हमें जो खुशी मिलती है वो सिर्फ हमें हमारे तक ही सीमित रहती है। निर्गुण ब्रह्म की उपासना का आनंद किसी भक्त के लिए उसी प्रकार अवर्णनीय है। अवर्णनीय यानी कि वो हम वर्णन नहीं कर सकते, ठीक है। अवर्णनीय मतलब जिसका वर्णन ना किया जा सके। जिस प्रकार गूंगे के लिए मीठे फल का स्वाद वाणी द्वारा प्रकट नहीं किया जाता। अब जो गूंगा है वो मीठा फल खा रहा होगा, अब वो मीठे फल के बारे में मुंह से तो बोल के बता नहीं सकता, लेकिन वो उस चीज को महसूस कर सकता है, उसका भाव उसको समझ सकता है, ठीक है।
यद्यपि निर्गुण ब्रह्म की प्राप्ति से निरंतर अत्यधिक आनंद प्राप्त होता है और जो इसका उपासक होता है, उपासक को उससे असीम संतोष मतलब कि बहुत ज्यादा संतोष भी प्राप्त होता है। लेकिन वह प्रत्येक की सामर्थ्य से बाहर की बात है। लेकिन ये सबके सामर्थ्य मतलब सबकी शक्ति के बाहर है। सब लोग निर्गुण ब्रह्म की उपासना नहीं कर सकते। आगे लिखा है, उसे इंद्रियों से नहीं जाना जा सकता। अगर जो भी निर्गुण ब्रह्म है वो निर्गुण मतलब जो निराकार है, जिन्हें हम देख नहीं सकते। याद रखना, भक्ति दो प्रकार की होती है, निर्गुण भक्ति और सगुण भक्ति। यहाँ पर बात हो रही है आपकी निर्गुण भक्ति धारा की। लिखा है, निर्गुण ब्रह्म का ना कोई रूप है, ना कोई आकृति है और ना कोई इसकी निश्चित विशेषता है, ना उसकी कोई जाति है और ना वह किसी युक्ति से प्राप्त किया जा सकता है। निर्गुण ब्रह्म को तो हम अपनी भक्ति से, अपने मन में, अपने अंतर्भावों से ही हम निर्गुण भक्ति धारा को समझ सकते हैं। ठीक है, अच्छा क्या करें आप, काव्यगत विशेषताएं क्या होती है बेटा? काव्यगत विशेषताएं में आपको बताना पड़ता है कि उन कवि का भाव पक्ष क्या है, उनका कला पक्ष क्या है। ठीक है, यही बताना है, यही काव्यगत उनकी विशेषताएं होंगी। उन्होंने उनकी भाषा प्रवाहमयी है या फिर उन्होंने शैली में विवेचनात्मक शैली या फिर वर्णात्मक शैली का प्रयोग किया है। जब आप इसका पूरा अच्छे से पढ़ोगे ना इनका जीवन परिचय, तब आपको पता चलेगा। हिंदी हब चैनल पे मैंने स्पेशली सूरदास जी का जीवन परिचय का एक बहुत अच्छा वीडियो बनाया है, तो आज की आज उस वीडियो को जरूर देखना। ठीक है, अच्छा इसको रिपीट कर दें। चलो लिखा है, इसमें हमने क्या जाना, निर्गुण ब्रह्म की भक्ति की विशेषताएं बताई हैं कवि ने। सूरदास जी कहते हैं कि निर्गुण ब्रह्म की उपासना का आनंद केवल वही निर्गुण ब्रह्म की उपासना का आनंद तो हम ले सकते हैं, लेकिन वो उसका हम वर्णन नहीं कर सकते। जिस प्रकार जो गूंगा है वो मीठे फल तो खाता है, लेकिन वो उस फल के स्वाद के बारे में लोगों को बता नहीं सकता, उसी प्रकार हम निर्गुण भक्ति को सिर्फ महसूस कर सकते हैं, उसका वर्णन नहीं कर सकते। ठीक है, हाँ वेरी गुड बेटा। हम लोग क्या, हम लोग अच्छे शब्द लिखेंगे तो हमारा जो कॉपी चेक करेगा वो हमारे शब्दों से, हमारी कॉपी से प्रभावित हो जाएगा। तो हमेशा ध्यान रखना, मात्राओं का ध्यान रखना है आपको और स्वच्छ लिखावट का ध्यान रखना है। चलो तीसरा दोहा है हमारे सामने, याद रखना दोहों को रटना नहीं है, सिर्फ आपको इसकी एक एक लाइन को समझना है। लिखा है, किलकत काना है घुटुरवानी आवत, किलकत काना घुटुरवानी आवत, मणिमय कनक नंद के आंगन, बिंब पकड़े भी धावत। ये ब्रज भाषा है, थोड़ी सी भाषा कठिन है, लेकिन आपको ध्यान से समझना है। फिर लिखा है, कबहु न रखी हरि आप छाहु को, कबहु न रखी हरि आपु छाहु को, करसो पकड़ने चाहत, किलकी हसत राजत द्वै दतियां, पुनि पुनि तिही अवगाहत, कनक भूमि पर कर पग छाया, यह उपमा एक राजती, करी करी प्रतिपद प्रतिमणि वसुधा, कमल बैठ की साजती। बाल दशा सुख निरखी जशोदा, बाल दशा सुख निरखी जशोदा, पुनि पुनि नंद बुलावती, अंचरा तर ले ढाके सूर्य के सूर्य के प्रभु को दूध पियावती। चलो अब इस दोहे को पढ़ा, अब ध्यान से इसका व्याख्या देखेंगे। याद रखना आपको इसका संदर्भ भी लिखना है, प्रसंग भी लिखना है। जैसे इसमें लिखा है किलकति कान्हा घुटरानियावत, इसमें उन्होंने बताया है जो कान्हा जी है, जो श्री कृष्ण जी है, वो किस प्रकार से घुटनों के बल जमीन पर चल रहे हैं। ठीक है, जो कान्हा जी वो क्या कर रहे हैं, घुटनों के बल जमीन पर चल रहे हैं। मणिमय कनक नंद के आंगन, और वो नंद, नंद सूर श्री कृष्ण के पिता का नाम था, तो वो नंद के आंगन में कभी तो यहाँ वहां चल रहे हैं, दौड़ रहे हैं, और कभी वो अपनी बिंब, बिंब यानी कि छाया, अपनी जो परछाई होती है उसे हम कहते हैं बिंब। ठीक है, बिंब यानी कि परछाई। ठीक है, तो जो बच्चे होते हैं वो कैसे होते हैं, बहुत मासूम होते हैं, चंचल मन के होते हैं। तो वैसे ही यहाँ पर श्री कृष्ण के बारे में बताया है कि जब वो बचपन में है तो वो अपनी ही परछाई को पकड़ने का प्रयास करते हैं, अपनी ही परछाई के पीछे भागते हैं। लिखा है कबहु न रखी हरि आप छाया को, कबहु न रखी, न रखी मतलब कि देखना, कभी वो अपनी परछाई को देखते हैं, करसो पकड़ने चाहत, और कभी वो उस परछाई को पकड़ने के लिए उसके पीछे भागते हैं। किलकी हसत राजत द्वैदतिया, और जब वो ऐसा कर रहे हैं, ऐसा खेल रहे हैं, तो और जब वो खेलते खेलते हंसते हैं तो उनकी जो आंख, जो सामने के जो दो दांत होते हैं वो बहुत शोभायमान प्रतीत हो रहे हैं। आगे लिखा है कनक भूमि पर कर पग छाया, यह उपमा एक राजती, करी करी प्रतिपद प्रतिमणि वसुधा, कमल बैठ की साजती। और यहाँ पे बताया है कि वो जिस तरीके से वो जो नंद के आंगन में वो चारों तरफ जब ऐसा क्रीड़ाएं कर रहे हैं तो वहां पे ऐसा लग रहा है जैसे वसुधा, वसुधा यानी कि पृथ्वी, पृथ्वी कमल के पत्तों से, कमल के फूलों से चारों तरफ वहां पे सजाया हुआ है, शोभायमान हो रही है। आगे लिखा है बाल दशा सुख निरखी जशोदा, अपने बाल की, अपने बालक की दशा को देखकर, निरखी मतलब देखकर, अपने बालक की इस प्रकार की लीलाओं को देखकर, क्रीड़ाओं को देखकर जो माता जशोदा है वो आनंदित हो रही है और मन ही मन मुस्कुरा रही है। पुनि पुनि नंद बुलावती, और नंद यानी कि श्री कृष्ण को पिता को बार बार, पुनि पुनि यानी कि बार बार बुला रही है। अंचरा तरले ढाके सूर्य के प्रभु को दूध प्यावती, और आगे बताया कि सूरदास के प्रभु यानी कि श्री कृष्ण को वो अपने आंचल में बिठाकर दूध पिला रही हैं। ठीक है, चलिए अब इसकी व्याख्या को बहुत ध्यान से पढ़ना। ठीक है, व्याख्या हम लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, अगर इसको पढ़ लिया ना और ऐसे ही एग्जाम में लिख दिया तो मान लो पूरे नंबर तय, रटना नहीं है, बस समझने की कोशिश करनी है। लिखा है श्री कृष्ण के सौंदर्य एवं बाल लीलाओं का वर्णन कर रहे हैं सूरदास जी। अब क्या वो बता रहे हैं, वो कह रहे हैं कि बालक श्री कृष्ण अब घुटनों के बल चल रहे हैं और साथ ही साथ किलकारी मारकर अपना प्रतिबिंब यानी कि अपनी परछाई को पकड़ने का प्रयास कर रहे हैं। जब वे किलकारी मारकर हंसते हैं तो उनके मुख के जो दांत हैं वो शोभायमान हो रहे हैं।
उन दांतों के प्रतिबिंब को भी वे पकड़ने का प्रयास कर रहे हैं। ठीक है, याद रखना यहाँ पे बताया है कि उनके बचपन की लीलाओं का वर्णन किया गया है। अगर इसका प्रसंग लिखना हो तो लिख सकते हो कि इस दोहे में सूरदास जी ने श्री कृष्ण के बचपन की लीलाओं का वर्णन किया हुआ है। ठीक है, वेरी गुड। इसमें भगवान की बाल लीलाओं को प्रति को बताया गया। अच्छा, प्रतिबिंब, बेटा प्रतिबिंब का मतलब होता है अपनी परछाई, जिसे हम क्या कहते हैं, अपनी छाया। ठीक है, अच्छा वन पद पर बेटा वो भी कराया जाएगा, जो भी चैप्टर्स आने हैं सब कुछ कराया जाएगा। ठीक है बेटा, लेट मत आओ क्लास में, अगर लेट हो गए हो तो क्लास को एक बार फिर से देख लेना। चलो ध्यान रखो, यहाँ पे लिखा है उनके हाथों की छाया उस सोने के फर्श पर ऐसी दिख रही है, प्रतीत होना मतलब कि दिखाई देना, मानो प्रत्येक मणि में उनके बैठने के लिए पृथ्वी ने कमल का आसन बिछा दिया। मतलब यहाँ पे पृथ्वी ने क्या किया है, ऐसा लग रहा है उनको देख के कि कमल के आसन पे, कमल के फूल पे वो बैठे हुए हैं। ठीक है, काव्य सौंदर्य कैसे लिखते हैं बेटा, अब मैंने आपको बताया ना कि आपका मैंने एक वीडियो बनाया है हिंदी हब पे, उसमें आपको कैसे काव्य परिचय लिखना है वो सब कुछ बताया गया है। ठीक है, तेरह दिन में हो जाएगा यार, सब कुछ हो जाएगा, किसी को परेशान नहीं होना है। प्रतिबिंब का मतलब होता है बेटा परछाई। ठीक है, प्रतिमनि मतलब अपने मन से। अब लिखा है, अब कृष्ण की बाल लीलाओं को देखकर जो माँ यशोदा है वो बहुत ज्यादा आनंदित हो रही हैं और वो नंद को भी बार बार बुलाती हैं। इसके बाद जो माता है वो श्री कृष्ण को आंचल से ढककर अपना दूध पिलाती हैं। ठीक है, चलिए यहाँ तक किसी को कोई डाउट है तो पूछिए। हाँ बेटा, बेटा इसमें वात्सल्य रस है, याद रखना इसमें वात्सल्य रस, जहां पे स्नेह की बात हो रही होती है, अनुराग की बात हो रही है, वहां है वात्सल्य रस। ठीक है, पर्यायवाची भी आते हैं, आपको क्लास में पर्यायवाची भी पढ़ाए गए थे, सब कुछ पढ़ाए थे जब हमने व्याकरण की क्लास की थी। ठीक है, चलो अब बताओ यहां तक किसी को कोई डाउट तो नहीं है? ठीक है, चलो आप जानते हैं इसमें क्या लिखा है, मैं अपनी सब गाय चराहूं। श्री कृष्ण क्या कहते हैं कि मैं अपनी सब गाय चराहूं, प्रातः होत बल के संग जय हूं, तेरे कहे ना रहो। याद रखना, आपको दोहा पहले पढ़ाया जा रहा है, यहीं पे कुछ लाइन इतनी आसान है कि आप पढ़ के ही अपनी व्याख्या लिख दोगे। लिखा है, मैं अपनी सब गाय चराहूं, प्रातः होत बल के संग जय हो, तेरे कहे ना रहो, ग्वाल बाल ग्वाइन के भीतर ने कहूं डर नाही लागत, आज न सोव नंद दुहाई, आजु न सोव नंद दुहाई, रैनी रहोगो जागत, और ग्वाल सब गाय चरे मैं घर बैठो रहो। सूर श्याम तुम सोई रहे सब, सूर श्याम तुम सोई रहो अब, प्रात जान में देहो। अब इसमें बताया गया है जो श्री कृष्ण है वो अपनी माँ यशोदा से हट करते हैं, हट करते हैं यानी कि वो जिद करते हैं। ठीक है, क्या कर रहे हैं वो, जिद कर रहे हैं। बेटा इसमें माधुर्य गुण है। ठीक है, यहाँ अगर गुण की बात करें तो इसमें माधुर्य गुण है। अच्छा, निबंध, निबंध तो कोरोना पे याद कर लो, एक विज्ञान पे निबंध याद कर लो, एक पर्यावरण प्रदूषण पे, आंखों देखा खेल का महत्व। ठीक है, ये आप निबंध याद कर लो।
ठीक है। राइटिंग के नम बेटा राइटिंग आपको अच्छी लिखनी है, मात्राओं का ध्यान रखना है, कुछ भी ज्यादा नहीं लिखना है, जो पेपर में जो क्वेश्चन पूछा जाए उसके ही आंसर लिखने हैं, ठीक है। अब यहाँ पे लिखा है वो श्री कृष्ण है जो माता यशोदा से जिद करते हैं, हट करते हैं कि मैं अपनी सब गाय चराऊं। अब वो छोटे से बच्चे हैं तो जो यशोदा है उनको गाय चराने के लिए नहीं भेजती है। अब जो श्री कृष्ण है वो जिद करते हुए कहते हैं कि मैं अपनी सब गाय चराऊं, कि मैया मैं तो अपनी सारी गायों को चराने के लिए ले जाऊंगा, ठीक है। बेटा डरने की जरूरत नहीं है, मुझे पता है सूरदास, तुलसीदास और रसखान के दोहे में से हमेशा पूछे जाते हैं। आपको क्या करना है, सिर्फ ध्यान से क्लास को अटेंड करना है, डरना किसी को भी नहीं, ठीक है। चलो लिखा है यहाँ पे श्री कृष्ण जिद करते हैं कि मैया मैं तो अपनी सारी गायों को चराने जाऊंगा, प्रातः होत बल के संग जे हूं, तेरे कहे ना रहो। अब वो अपनी माँ से कहते हैं कि मैं प्रातः यानी कि सुबह होते ही मैं बलराम, बलराम कौन थे, वो उनके बड़े भाई थे, तो सुबह होते ही मैं बलराम के संग जाऊंगा और मैं तुम्हारी एक भी बात ना सुनूंगा। ग्वाल बाल गायनी के भीतर ने कहू डर नहीं लागत। और वो अपनी माँ से कहते हैं कि ग्वाल बाल के साथ, अपने मित्रों के साथ, गायनी मतलब कि गैयों के साथ मुझे बिल्कुल भी डर नहीं लगता। ने कहू डर नहीं लागत मतलब मुझे बिल्कुल भी डर नहीं लगता, मैं तो अब बड़ा हो गया हूं, मैं तो अपनी सारी गायों को चराने जाऊंगा। आजो न सोव नंद दुहाई रहने रहूंगो जागत। कहते हैं कि आज मैं पूरी रात नहीं सोऊंगा, मैं नंद दुहाई मतलब कि अपने पिता की कसम खाता हूँ, सौगन लेता हूँ कि मैं पूरी रात नहीं सोऊंगा। रहने रहूंगो जागत, रहने मतलब रात, और मैं पूरी रात जागता रहूंगा क्योंकि मुझे सुबह अपनी गायों को चराने के लिए जाना है। और ग्वाल सब गाय चराहे मैं घर बैठो रहो। और जब उनकी माँ कहती हैं कि भाई तुम बहुत छोटे हो, तुम्हें अभी गाय चराने नहीं जाना है, तो वो अपनी माँ को व्यंग करते हैं कि बाकी सारे ग्वाल बाल गाय चराने जाएंगे और क्या मैं घर में बैठा रहूं, ऐसा तो होगा नहीं। फिर उनकी माँ कहती हैं सूर्य श्याम तुम सोए रहो अब प्रातः जान में दे हो। अब श्री कृष्ण की जिद को पूरा करते हुए उनकी माँ कहती है कि हे सूर्य श्याम, हे सूरदास के के प्रभु, हे सूरदास के प्रभु, कि तुम सो जाओ, मैं सुबह होते ही तुम्हें जगा दूंगी। तो इस पूरे दोहे में आप ध्यान से सुनेंगे तो इसमें एक एक मैं एक बेट, एक पुत्र का अपनी माँ के प्रति बताया गया है कि वो किस तरीके से अपनी माँ से हट कर रहे हैं, जिद कर रहे हैं, और उनकी माँ इनसे उनकी इन क्रीड़ाओं को देखते देखते हंस रही है, मुस्कुरा रही है, ठीक है। चलिए यहाँ पे लिखा है कि श्री कृष्ण अपनी माँ यशोदा से हट कर रहे हैं और कह रहे हैं कि मैं अपनी सब गायों को चराने के लिए वन में जाऊंगा। लिखना ऐसे ही है, मैं आपको एक एक लाइन क्यों पढ़ा रही हूँ कि आपको एग्जाम में वो चीज समझ में आ जाए, आप लोगों को रटना ना पड़े, बस समझना है, ठीक है।
लिखा है बेटा इसमें भी वात्सल्य रस ही होगा, ठीक है। लिखा है कि मैं तो सुबह अपनी गाय को चराने के लिए जाऊंगा, प्रातः होते ही मैं अपने बड़े भाई बलराम के साथ गाय चराने जाऊंगा और तुम्हारे रोकने पर भी, अगर तुम मुझे रोकोगी तो भी मैं नहीं रुकूंगा। मुझे ग्वाल बालों और गायों के बीच में रहते हुए बिल्कुल भी डर नहीं लगता, भय नहीं होता, ठीक है। मैं नंद बाबा की कसम खाकर, हाँ बेटा आपको स्टोरी के जैसे ही तो लिखना है, अगर स्टोरी के जैसे पढ़ोगे तो आसान हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, आपका भगवान, आपका नाम कृष्ण भगवान के नाम, चलो ये तो बहुत अच्छी बात है। अब यहाँ ध्यान से सुनो, ये दोहा हो सकता है पेपर में आ जाए तो दोहे की व्याख्या आपको कैसे करनी है, ठीक है। हाँ सर, आपकी मम्मी पीट देती बेटा, मेरी भी मम्मी पीट देती। चलो बातें नहीं करते हैं, लिखते हैं, देख लिखा है, वो कहते हैं, हट करते हैं कि मैं तो रात्रि में सोऊंगा भी नहीं, मतलब रात भर जागूंगा और मैं क्या करूंगा, सुबह सारे ग्वालों के साथ मैं तो गाय चराने जाऊंगा। सूरदास जी कहते हैं कि बालक श्री कृष्ण की बातें सुनकर जो उनकी माँ है यशोदा, वो कहती हैं कि हे मेरे लाल, अब तुम निश्चिंत होकर सो जाओ, मैं सुबह तुम्हें गाय चराने के लिए अवश्य जाने दूंगी। तो यहाँ पे बताया गया है कि किस तरीके से जो श्री कृष्ण होते हैं वो हट करते हैं, जिद करते हैं और माता यशोदा उनकी उनकी बाल लीलाओं को देखकर मन ही मन प्रसन्न होती है, आनंदित होती है, ठीक है। चलो, किसी को कोई डाउट है यहाँ पर तो पूछिए। अच्छा, प्री बोर्ड में आया है, आपने लिखी थी इसकी व्याख्या कि नहीं? ठीक है, आपको गद्यांश भी करवाए जाएंगे और आप पठित काव्यांश, ये सब कुछ करवाया जाएगा। अच्छा, गद्य पर आधारित क्वेश्चन, ठीक है। चलो, अगर यहाँ पे आपको क्लास में सारे चैप्टर्स पढ़ाए जाएंगे, लेकिन हिंदी हब चैनल पे आपको सारे वीडियोस मिल जाएंगे, ठीक है। किसी को कोई डाउट है तो पूछ लो। अच्छा, नहीं है डाउट, बहुत अच्छी बात है। चलो ध्यान दो, लिखा है मैया होना चरे हो गाय। बेटा अगर कुछ भी समझ में नहीं आ रहा तो क्लास को एक बार देखना, दो बार देखना, और यहाँ पे आपको पूरी व्याख्या लिखी हुई दिख रही है ना, हो सके तो इसको नोट भी कर लेना और समझने की कोशिश करना, ठीक है। लिखा है मैया होना चरे, मैया होना चरे हो गाय, सिगरे ग्वाल घिरावत मूसो, मेरे पाई पिराई, ज्योना पतियाई पूछ बलदाहू, अपनी सोह दिखाई, यह सुनी माई जशोदा ग्वालिनी, यह सुनी माई जशोदा ग्वालिनी, गारी रेत रिसाई, मैं पठवेती अपने लड़का को, मैं पठीवती अपने लड़का को, आवे मन बहराई, सूर श्याम मेरो अति बालक, मारत ताही रिंगाई। तो इसमें बताया गया है कि जो श्री कृष्ण है वो अपनी माँ से ग्वाल बालों की, अपनी मित्रों की शिकायत करते हैं और उनसे कहते हैं कि माँ मैं अब गायों को चुराने नहीं जाऊंगा, क्योंकि मेरे जो सारे मित्र हैं, सारे सखा हैं, वो सारा काम मुझसे ही करवाते हैं, ठीक है। अब लिखा है मैया होना गाय चराओ, तो यहाँ वो क्या कहते हैं कि मैया मैं गाय चराने के लिए नहीं जाऊंगा। ध्यान से सुनना, यहाँ पे लिखा है कि मैया मैं गाय चराने के लिए नहीं जाऊंगा। सिगरे ग्वाल घेरावत मोसो पाई पिरावत प्राई। और वो कहते हैं कि वहां के जितने भी ग्वाल वाल हैं वो कहते हैं कि आप उन सब की गैया को मैं ही चराने जाऊं, और वो आराम से बैठ जाते हैं, आराम करने लगते हैं और मेरे तो पैर दुखने लगते हैं। माई मेरे पाई पिरावत मतलब मेरे पैर दुखने लगते हैं। जो ना पता ही पूछे बलदाऊ अपनी सौह दिखावे। और अगर तुम्हें मेरी विश्वास पर, मेरी बातों पर विश्वास नहीं हो रहा है तो तुम अपनी सौगंध दे के, अपनी कसम दे के बलदाऊ मतलब कि बलराम भैया से भी ये सब पूछ सकती हो। ठीक है, फिर लिखा है यह सुन माई यशोदा ग्वालनी गारी देत रसाई। अब जब माता यशोदा ने ये सब सुना तो उन्हें बहुत ज्यादा क्रोध आ गया और वो ग्वाल वालों को गालियां देने लगी। लिखा है मैं पठेवती अपने लड़का को आवे मन बहराई, कि भाई मैं तो अपने लड़का को मन बहलाने के लिए गाय चराने के लिए भेज देता हूँ, लेकिन ये कैसे उसके मित्र है, ये तो सारा उससे ही काम करवाते हैं। सूर्य श्याम मेरो अति बालक मारत ताहि रिगाई। और वो कहती हैं कि मेरा मेरा बालक तो अभी बहुत नन्ना है, बहुत छोटा है, वो इतना काम कैसे कर सकता है। इस दोहे में बताया जाता है कि जो श्री कृष्ण है वो अपने दोस्तों की, अपने मित्रों की शिकायत अपनी माँ से करते हैं। ठीक है, चलिए ध्यान से व्याख्या को पढ़ना, समझ में आ जाएगा। लिखा है बाल स्वभाव के अनुरूप। अब बाल स्वभाव कैसा होता है, हम बच्चे बच्चे होते हैं तो कैसे होते हैं, हमारा मन चंचल होता है, हम छोटी छोटी बातों पर नाराज हो जाते हैं, जल्दी थक जाते हैं और जिद करते हैं। तो लिखा है बाल स्वभाव के अनुरूप श्री कृष्ण अपनी माँ यशोदा से कहते हैं कि मैं माता, मैं अब गाय चराने नहीं जाऊंगा। अभी हमने पिछले दोहे में देखा था कि वो ही जिद कर रहे थे कि मैया मैं बड़ा हो गया हूं, मैं तो अब गाय चराने जाऊंगा। लेकिन अब वो इस दोहे में कह रहे हैं कि मैया मैं गाय चराने नहीं जाऊंगा, क्योंकि सभी ग्वाले जो मेरे सारे मित्र हैं, सभी ग्वाले मुझसे ही अपनी गायों को घेरने के लिए कहते हैं। मतलब वो सब क्या कहते हैं, खुद तो बैठ जाते हैं और मुझसे ही कहते हैं कि मैं सारी गायों को चराऊं। इधर से उधर दौड़ते दौड़ते मेरे पांव भी पीड़ा होने लगती, पीड़ा होने लगती मतलब मेरे पैर दर्द देने लगते हैं। यदि तुम्हें मेरी बात का विश्वास नहीं है तो बलराम को भी अपनी सौगंध दिलाकर तुम ये सब पूछ सकती हो। यह सुनकर जब माता यशोदा ने ये सब बातें सुनी तो यह सुनकर उनको बहुत अधिक क्रोध आ गया और वो उन ग्वालों को गाली देने लगती हैं। और फिर आगे लिखा है कि सूरदास जी कहते हैं कि माता यशोदा कह रही हैं कि मैं तो अपने पुत्र को गाय चराने के लिए इसलिए भेजती थी ताकि उसका मन बहला सके, यानी कि केवल मन बहलाने के लिए भेजती थी, और ये ग्वाल बाल उसे इधर उधर दौड़ाकर उसे परेशान कर रहे हैं। यानी कि वो कहती है कि मैं तो अपने पुत्र को सिर्फ मन बहलाने के लिए भेजती थी, यहाँ पर तो सारे भी उसके जो मित्र हैं, जो सखा हैं, वो मेरे मित्र को परेशान कर रहे हैं। ठीक है, चलो किसी को कोई डाउट है इस दोहे में?
अच्छा क्वेश्चन, चलो बेटा ध्यान दो, इससे अगर क्वेश्चंस पूछे जाते हैं तो अगर इन दोहों की व्याख्या को आपने समझ लिया तो क्वेश्चन आंसर्स भी आपसे बन जाएंगे। अच्छा, महत्वपूर्ण कवि और रचना, बेटा मैंने कल पढ़ाया था आपको mitrata वाला चैप्टर, तो रामचंद्र शुक्ल के जीवन परिचय पढ़ाया था। आज जब सूरदास के दोहे पढ़ा रहे हो तो इनका भी जीवन परिचय पढ़ा पढ़ाया, ठीक है। तो वो सब आपके एग्जाम में जो भी इंपॉर्टेंट है वो सब कुछ आपको क्लास में पढ़ाया जाएगा, ठीक है। अच्छा बेटा, ग्वाल बाल का समास वगैरह होगा ग्वाल और बाल, ठीक है। ग्वाल क्यों? क्योंकि वो गाय को चराते हैं, और समास का नाम होगा द्वंद्व समास। यहाँ पे क्या हो रहा है, और लग रहा है ना, एक योजक चिन्ह लग रहा है, तो वो होगा आपका द्वंद्व समास, ग्वाल और बाल, ठीक है। चलो लिखा है, अब इसका लिखा है, अगला दोहा है। अब यहाँ पे बात हो रही है सखियों की, कहते हैं सखीरी मुरली लीजे चोरी, सखीरी मुरली लीजे चोरी, जिनी गोपाल कीन है अपने बस, जिनी गोपाल कीन है अपने बस, प्रीति सबनी की तोरी, छिन एक घर भीतर निसी बासर, धरतन कबहु छोरी, कबहु कर कबहु अधरानी, कटी कबहु खोसत जोरी। ना जानो कौन मैली मोहिनी, ना जानो कुछ, ना जानो कछु मैली मोहिनी, राखे अंग अंग भोरी, सूरदास प्रभु को मन सजनी, बांध्यो राग की जोरी। तो इस दोहे में बताया गया है कि जो सखियां होती हैं वो आपस में बातें करती हैं कि ये सखी क्यों ना हम इस जो इनकी जो बांसुरी है उनको उसको क्यों ना चुरा लो। हम सब लोग जानते हैं, देखा होगा श्री कृष्ण की फोटो में कि उनके हाथों में अक्सर एक बांसुरी होती है। तो यहाँ पे जो सौत जो सखियां हैं वो क्या समझती हैं कि जो बांसुरी है ये हमारी सौतन है, क्योंकि इसने ना जाने श्री कृष्ण पे कैसा जादू किया है कि श्री कृष्ण इस बांसुरी को हमेशा अपने पास ही रखते हैं। ध्यान से देखना, इसकी व्याख्या है। सखीरे मुरली लीजे चोरी। अब वो सखियां आपस में बातें करती हैं कि मुरली, कि क्यों ना हम इस मुरली को, इस बांसुरी को चुरा लूं। जिन्हें गोपाल की नहीं अपने बस में, प्रीति सबने की तोरी। जिस मुरली ने गोपाल, गोपाल यानी कि श्री कृष्ण को अपने बस में कर रखा है। छिन एक घर भीतर निसी बाहसर, धरतन कबहु छेरी। अब वो कहती हैं कि वो हर पल, चाहे वो घर में हो, चाहे वो बाहर हो, चाहे सुबह हो चाहे रात हो, निशी यानी कि रात और सुबह यानी कि बासर, वो हर वक्त अपनी बांसुरी को अपने साथ रखते हैं, चाहे वो घर में हो या बाहर हो, चाहे वो सुबह हो या रात हो, वो उस मुरली को हमेशा अपने पास रखते हैं। कबहू कर कबहू अधरी, कबहू कर, कर मतलब कि कबहू अपनी कमर में, कर धनी के पास, और कबहू अधर, अधरानी मतलब कि अधर मतलब कि ओठ, याद रखना, अधर मतलब कि ओठ।
तो वो क्या करते हैं, वो मुरली को हमेशा अपने पास रखते हैं, कभी तो वो अपनी कमर में रखेंगे और कभी अपने ओठों के पास। कटी कबहु खोसत जोरी, और कभी वो उसे अपनी कृपाण की जगह तलवार की, सॉरी अपने चाकू की तरह उसको अपने पास में खोस के रखते हैं। ना जानो कछु मेली मोहिनी राखे अंग अंग भोरी, और हम लोगों को पता नहीं कि ना जाने इस बांसुरी ने उन पर क्या जादू किया है कि तो ये जो मुरली है ये हमारा हमारी सौतन बन गई है, क्योंकि अब श्री कृष्ण को ये मुरली हमसे भी हमसे भी ज्यादा प्रिय है। ठीक है, चलो इसकी व्याख्या ध्यान से सुनो। लिखा है एक गोपी दूसरी गोपी से, ठीक है, एक सखी दूसरी सखी से कहती है कि हे सखी, अब हमें श्री कृष्ण की यह मुरली चुरा लेनी चाहिए। ध्यान रखना पहली लाइन में क्या लिखा है, सखी री मुरली लीजय चोरी, यानी कि अब हमें श्री कृष्ण की मुरली को चुरा लेना चाहिए। क्यों? क्योंकि इस मुरली ने गोपाल को, गोपाल यानी कि श्री कृष्ण को अपनी ओर आकर्षित कर अपने वश में कर लिया है। ठीक है, और श्री कृष्ण ने भी मुरली के वशीभूत होकर हम सभी को भुला दिया। उनको क्या लगता था कि अब तो श्री कृष्ण जो है सिर्फ मुरली में लगे रहते हैं और हम सबको भूल गए हैं। कृष्ण के घर, कृष्ण चाहे घर में हो चाहे बाहर हो, चाहे रात हो चाहे दिन, क्षण भर भी उस मुरली को अपने से दूर नहीं करते। कभी हाथ में रखते हैं, कभी तो होठों पर, तो कभी कमर में उसको खोस लेते हैं। यह तो हमारी समझ में नहीं आ रहा कि वंशी ने यानी कि मुरली ने कौन सा मोहिनी मंत्र यानी कि मोहिनी मंत्र यानी कि वश में करने वाला जो मंत्र है श्री कृष्ण पे चला दिया है, जिससे क्या हुआ है, जो श्री कृष्ण है वो पूर्ण रूप से उस मुरली के वश में आ गए हैं, उसके वशीभूत हो गए हैं। आगे लिखा है सूरदास जी कहते हैं कि गोपियां कह रही हैं कि हे सजनी, इस वंशी ने श्री कृष्ण का मन प्रेम की डोरी से बांधकर कैद कर लिया है। अब इस पूरे दोहे में क्या बताया गया है कि जो सखियां हैं वो मुरली से कैसी भावना रख रही है, उन मुरली को देखकर उनके मन में ईर्ष्या की भावना आ रही है, उन्हें लग रहा है कि जो मुरली है ये हमारे जीवन में सौतन के रूप में आ गई है। ठीक है, इस दोहे में किसी को कोई डाउट है? हाँ, बांसुरी कोई नहीं चुरा सकता बेटा। ठीक है, चलो इस दोहे में किसी को कोई डाउट है, समझ में आया कि नहीं? अच्छा, बांसुरी बजाने आती है, अच्छी बात है बेटा। अभी क्लास में ध्यान दो, ये हो सकता है ये वाले दोहे एग्जाम में आ जाएं। चलो अगला अगला दोहा है उधव मोहि ब्रज विसरत नाही। लिखा है उधव मोहि ब्रज विसरत नाही, वृंदावन गोकुल बने उपवन, सघन कुंज की छाही। प्रात समय माता जसुमति, प्रात समय माता जसुमति, अरुनंद देखी सुख पावत। माखन रोटी दयो सजायो, माखन रोटी दही सजायो, अतिहित साथ खवावत। गोपी ग्वाले बाल संग खेलत, गोपी ग्वाले बाल संग खेलत, सब दिन हसत सिरात।
सूरदास धनी धनी ब्रजवासी जिनस हित जदुताल। ठीक है, तो इसमें बात हो रही है कि जब श्री कृष्ण मथुरा, वो उसको वृंदावन को, गोकुल को छोड़ के जब मथुरा में चले जाते हैं तो यहाँ पे बताया जा रहा है कि वो अपने मित्र उद्धव से क्या-क्या बातें करते हैं। वो कहते हैं, उद्धव मोहि ब्रज विसरत नाही, विसरत नाही की मतलब मुझे व्र-, मैं व्रज को, मैं गोकुल को भूल नहीं पा रहा हूँ। विसरत नाही यानी कि मैं गोकुल की गलियों को भूल नहीं पा रहा हूँ, मुझे अपने घर की, अपने लोगों की बहुत ज्यादा याद आ रही है। आगे लिखा है, वृंदावन गोकुल वन उपवन सघन कुंज की छाए, और मुझे वहां के वन उपवन और वहां की जो कुंज मतलब जो लताएं हैं उनकी छाएं, ये सभी याद आ रही हैं। प्रात समय माता जसुमति अरि नंद देखी सुख पावत, और मैं जो सुबह सुबह अपनी माता यशोदा और नंद को देखता था तो मुझे उन सबकी बहुत याद आ रही है। तो लिखा है, माखन रोटी दही सजायो अति हित साथ खवावत, और जो मेरी माँ थी वो मुझे माखन देती थी रोटी और दही के साथ, मेरे साथ मुझे बड़े प्यार से बड़े स्नेह से मुझे खाना खिलाती थी। गोपी ग्वाल बाल संग खेलत सब दिन हसत सिरात, वो कहते हैं मैं वहां गोकुल में दिन रात अपने मित्रों के साथ गोपी ग्वाल बालों के साथ खेलता था और मैं सब दिन हंसता खिलता था। सूरदास धनी धनी ब्रजवासी जिनस हित जादू तय। अब सूरदास जी कहते हैं कि वो ब्रजवासी जो श्री कृष्ण के साथ खेले हैं, जिन्होंने श्री कृष्ण की लीलाओं को देखा है, जो श्री कृष्ण की शरण में रहे हैं, ऐसे ब्रजवासी का जीवन तो धन्य हो गया। चलिए इसकी व्याख्या देखते हैं। लिखा है, श्री कृष्ण ने अपने उद्धव से कहा, जो उद्धव जो उनके मित्र थे, तो श्री कृष्ण ने उद्धव से जब ब्रजवासियों की दीनदशा सुनी तो वो क्या हो गए, उन्हीं के ध्यान में खो गए। अब जब श्री कृष्ण को पता चला कि उनके जो ब्रजवासी हैं वो कितने ज्यादा दुखी हैं, तो वो क्या हुआ, तो वो उन्हीं की बातों में खो गए। और वे उद्धव से कहते हैं कि मैं तो कभी ब्रज को भूल नहीं पाता हूँ, मैं ब्रज को कभी भूल नहीं पाता हूँ। वृंदावन और गोकुल के जो वन उपवन है ये सब मुझे अत्यधिक याद आते हैं। वहां के घने कुंजों की छाया को भी मैं कभी भूल नहीं पाया। नंद बाबा और मैया यशोदा को देखकर मुझे जो सुख मिलता था वो मुझे बार-बार रह रह के याद आ रहा है। ठीक है, फिर लिखा है कि वे मुझे मक्खन देती थी, रोटी और भली प्रकार जमाया हुआ मुझे दही कितने प्रेम से खिलाते थे। ब्रज की गोपियों और ग्वाल बालों के साथ खेलते हुए मेरे सभी दिन कितने हंसते हुए बीता करते थे। ये सभी बातें मुझे बहुत ज्यादा याद आती हैं। अब जब सूरदास जी ये सारी बातें सुनते हैं तो वो कहते हैं कि ब्रजवासियों का जीवन तो धन्य हो गया कि उन्हें प्रभु श्री कृष्ण के चरणों में रहने का स्थान, उनका स्थान में रहने का सौभाग्य प्राप्त हुआ। ठीक है, चलो किसी को कोई डाउट है इस दोहे में?
अच्छा, आपके मन मानस में अत्यंत प्रसन्नता हो रही है, वाह बेटा, बिल्कुल शुद्ध हिंदी बोल रहे हो आप तो, ठीक है। क्लियर है सबको? चलो ध्यान रखो बेटा, अगर कोई भी डाउट रह जाए, ठीक है, सॉरी, अगर कुछ भी समझना आए तो वीडियो को एक बार देखना, दो बार देखना, बहुत ध्यान से पढ़ना, ठीक है। चलो अब अगला दोहा है, ऊधो मन, ऊधो मन न भये दस बीस, मन न भये दस बीस, एक हूतो सो गयो श्याम संग को अब राधे ईश। इंद्री शिथिल गई केशव बिनु, इंद्री शिथिल गई केशव भई केशव बिनु, ज्यो ही देही बिनु शीस, आशा लागी रहत तन श्वासा, जीवहि कोटि बरीस। तुम तो सखा श्याम सुंदर के, तुम तो सखा श्याम सुंदर के सकल जोग के अंश, सूर इसमें सूर हमारे नंद नंदन बिनु नहीं और नहीं जगदीश, ठीक है। अब इस दोहे में जो वहां की जो सखियां हैं, जो गोपियां हैं, वो उद्धव से कह रही हैं कि तुम नहीं जानते कि हम श्री कृष्ण को कितना अधिक याद कर रहे हैं, हमारे मन में अभी भी वही बसे हुए हैं। कविता दोहों को ध्यान से सुनो, लिखा है उद्धव मन ना भय दस बीस, कि उद्धव हमारे मन दस बीस थोड़ी है, हमारे पास तो सिर्फ एक ही मन है, हमारे मन दस बीस थोड़ी है, हमारे पास तो सिर्फ एक ही मन है। एक हो तो सो गयो श्याम संग को अब राधेश, एक हमारा मन था, एक हृदय था, वो तो श्याम के साथ यानी कि श्री कृष्ण के साथ मथुरा जा चुका है। अब हम किस ईश्वर की आराधना करें, को अब राधे ईश मतलब कि अब हम किस ईश्वर की आराधना करें। इंद्र शिथिल भई केशव बिनु जो ही देही बीनु शीस, तो वो मेरी हमारे जो इंद्रियां हैं वो केशव के बिना यानी कि श्री कृष्ण के बिना शिथिल पड़ गई हैं, और हमारा शरीर कैसे हो गया है, बिना ज्यो ही देही बिनु शीस, और हमारा शरीर हो गया है कि जैसे देह नहीं है हमारे शीश के ऊपर यानी कि सिर के ऊपर। आशा लागी रहत तन श्वासा जीव ही कोटि बरिस, और हमारे मन में अभी भी एक उम्मीद लगी हुई है कि श्री कृष्ण जरूर वापस लौट कर आएंगे। तुम तो सखा श्याम सुंदर के सकल जोग के इंस, और वो कहती हैं उद्धव से कि तुम तो श्याम के बहुत अच्छे मित्र हो और तुम तो सारे जगत के ज्ञाता हो। सूर हमारे नंद नंदन बिनु और नहीं जगदीश, और वो यहाँ पे बताया है सूरदास जी कहते हैं कि किस तरह से जो गोकुल की जो ग्वाल जो गोपियां थी वो श्री कृष्ण को अत्यधिक प्रेम करती थी। लिखा है गोपियां उद्धव से कहती हैं कि हे उद्धव, हमारे मन दस बीस थोड़ी है, हमारे पास तो जैसे सबके पास एक मन होता है वैसे ही एक मन है। अब हमारा जो एक मन था वो तो कहाँ चला गया, वो तो श्री कृष्ण के साथ मथुरा चला गया। अब हमारा मन में कुछ भी नहीं बचा, ऐसा लगता है जैसे हमारे जीव हमारे शरीर में अब प्राण ही नहीं है। आगे लिखा है अतः हम मन के बिना तुम्हारे बताए गए निर्गुण ब्रह्म की आराधना कैसे करें, ठीक है।
श्री कृष्ण के बिना हमारी जो इंद्रियां हैं वो सारी निष्क्रिय हो चुकी है, मतलब किसी भी काम की नहीं रही। हमारी दशा कैसी हो गई है? बिना सिर के प्राणी के जैसी हमारी दशा हो गई है। हम श्री कृष्ण के बिना मृतवत हो गए। मृतवत मतलब कि हम जिंदा लाश की तरह हो गए हैं। जीवन के लक्षण के रूप में हमारी श्वास केवल इस आशा में चल रही है कि श्री कृष्ण मथुरा से अवश्य लौट के आएंगे। और वो कहती हैं कि हमारी जो सांसें हैं वो सिर्फ इसी उम्मीद पर चल रही हैं कि एक दिन श्री कृष्ण मथुरा से वापस लौटकर हमारे पास आएंगे। श्री कृष्ण मथुरा से लौटेंगे और हमें उनके दर्शन अवश्य ही प्राप्त होंगे। श्री कृष्ण के लौटने की आशा के सहारे हम तो करोड़ों वर्षों तक ही भी जीवित रह सकते हैं। गोपियां उद्धव से कहती हैं कि हे उद्धव, तुम तो कृष्ण के अभिन्न मित्र हो और संपूर्ण योग विद्या तथा मिलन के उपायों के ज्ञाता हो। क्या तुम, तुम चाहो तो तुम श्री कृष्ण से हमारा मिलन अवश्य ही करवा सकते हो। ठीक है, चलो इस दोहे में किसी को कोई डाउट है तो जल्दी से पूछो, और अगर क्लास पसंद आ रही है तो कमेंट बॉक्स में थम्स अप जरूर भेजो। ठीक है बेटा, पढ़ाई कर लो, ठीक है, फिर बाद में दुख मनाना। काव्य का सौंदर्य, बेटा काव्य का सौंदर्य में बस आपको इतना जानना है कि इन्होंने पूरे दोहे में कौन से रस का प्रयोग हुआ है, कौन से अलंकार का प्रयोग हुआ है और कौन सी शैली का प्रयोग हुआ है। ठीक है, ज्यादा कुछ डीप में नहीं जाना है। ठीक है, एग्जाम आने वाले हैं, वही पढ़ो जो आप लोग पहले पढ़ते आ रहे हो। कुछ भी नया पढ़ोगे तो आप कंफ्यूज हो जाओगे। ठीक है, आ रही क्लास समझ में? चलो वेरी गुड बेटा। चलो अब ध्यान दो, अगला दोहा है, लिखा है उद्धव जाहू तुम ही हम जाने, उद्धव जाहू तुम ही हम जाने, श्याम तुम ही शया को नाही पठ्यो, तुम हो बीच भुलाने। ब्रज नारिनी सो जोग कहत हो, बात कहत ना लजाने, बड़े लोग ना विवेक तुम्हारे, बड़े लोग ना विवेक तुम्हारे, ऐसे भरे अयाने। हमसो कही लई हम सही के, हमसो कही लई हम सही के, जे गुनी ले सयाने। कह अबला कह दशा दिगंबर, कह अबला कह दशा दिगंबर, मस्ट करो पहचाने। साच कहा तुमक अपनी सो, साच कहा तुमक अपनी सो, बूझती बात निदाने। सूर श्याम जब तुम्हें पठायो, अब ने कहूँ मुस्काने। तो यहाँ पर फिर से गोपियों और उद्धव के मध्य संवाद को दिखाया गया है। गोपियां कहती हैं उद्धव तुम, तुम हम तो ये जानते हैं कि तुम यहाँ हमसे मिलने नहीं आए हो, बल्कि तुम तो यहाँ भूले बिसरे रास्ते से निकल रहोगे, तो तुम हमें यहाँ पे दिख गए, इसीलिए हमसे बात कर रहे हैं, तुम्हें जरूर श्री कृष्ण ने भेजा होगा। यहाँ पे वो कहती हैं कि श्याम तुम्हें श्याम को ना ही पठियो, तुम हो बीच बुलाने, मतलब कि तुम्हें यहाँ पर श्याम ने भेजा है और लेकिन तुम उनका संदेश लेकर हमारे पास नहीं आ रहे थे, तुम तो रास्ता भटक गए थे और हम तुमको रास्ते में इत्तेफाक से यानी कि अचानक से मिल गए। ब्रज नारनी सो जोग कहे तो बात कहत न लजाने, और जो तुम हमसे कह रहे हो कि श्री कृष्ण अब वापस नहीं आएंगे, तो तुम्हें कहते ये लज्जा नहीं आती, ये लाज नहीं, मतलब शर्म नहीं आती। बड़े लोग ना विवेक तुम्हारे भय गए ऐसे भय आयाने, और दुनिया तो कहती है कि तुम्हारे पास बहुत ज्यादा बुद्धि है और विवेक है और तुम तो ऐसी छोटी बातें कर रहे हो।
हमसो कही लई हम सही के, हमसो कही लई हम सही के, जे गुनी ले सहानी। ये बात तुमने हमसे तो कह दी तो हमने सह लिया, लेकिन तुम ये बात किसी और से नहीं कहना। कहे अबला कहे दशा दिगंबर मस्ट करो पहचाने। और वो कहती हैं कि तुम हमारी स्थिति को, हमारे भावों को नहीं पहचान सकते। साच कहा तुम अपनी सो बूझत बात निदाने। और तुम सच कहो कि तुम्हें अपनी सौ है, मतलब तुम्हें श्याम की, श्री कृष्ण की सौ है कि तुम जो कह रहे हो वो सच कह रहे हो। सूर्य श्याम जब तुम्हें पठायो तब ने कहू मुस्काने। तो क्या तुम्हें तुम्हें श्री कृष्ण ने भेजा होगा कि तुम गोपियों से जाके ये सारी बातें करना, तो गोपियां मन ही मन परेशान होंगी और ये सब देख के श्री कृष्ण मुस्कुराएंगे। ठीक है, चलिए अब इसकी व्याख्या देखते हैं। लिखा है, गोपियां उद्धव से कहती हैं कि तुम यहाँ से वापस चले जाओ, हम तो समझ गए हैं कि तुम्हें यहाँ पे श्याम ने नहीं भेजा। पहले तो वो क्या कहती हैं कि तुम्हें यहाँ पे श्याम ने नहीं भेजा, फिर बाद में वही कहती हैं कि क्या तुम्हें श्याम ने भेजा है। ठीक है, लिखा है, तुम स्वयं बीच से रास्ता भूलकर यहाँ आ गए हो, ब्रज की नारियों से योग की बात करते हुए तुम्हें लज्जा नहीं आ रही है। तुम बुद्धिमान और ज्ञानी होगे, लेकिन हमें ऐसा लग रहा है कि तुम विवेकहीन हो। विवेकहीन मतलब कि तुम्हारे अंदर कोई बुद्धि नहीं है, नहीं तो तुम ऐसी बातें तो बिल्कुल नहीं करते। हम तुमसे एक अंतिम सवाल पूछ रहे हैं और तुम्हें सच सच बताना है, तुम्हें तुम्हारी खुद की कसम, अगर तुम सच नहीं बोले तो। फिर कहते हैं, सूरदास जी कह रहे हैं कि गोपियां हैं जो उद्धव से पूछ रही है कि जब श्री कृष्ण ने उनको यहाँ भेजा था उस समय वे थोड़ा सा मुस्कुराए तो जरूर होंगे। ठीक है, वे अवश्य मुस्कुराए होंगे, तभी तो उन्होंने तुम्हारे साथ उपहास करने के लिए तुम्हें यहाँ भेज दिया। उपहास का मतलब होता है मजाक करने के लिए। तो यहाँ पे क्या बताया गया है कि जो गोपियां थी वो उद्धव से संवाद करती हैं और कहती हैं कि तुम्हें जरूर श्री कृष्ण ने भेजा होगा और वो वहां पर बैठकर हम पर हंस रहे होंगे। ठीक है, किसी को इसमें कोई डाउट है तो पूछो जल्दी से। बेटा संस्कृत नहीं होगी, संस्कृत नहीं, आपको हिंदी ही पढ़ाई जा रही है। ठीक है, इस क्लास में आपको हिंदी ही पढ़ाई जाएगी। ठीक है, चलो अब ध्यान दो, हमारा अगला दोहा है, निर्गुण कौन देश को बासी, निर्गुण कौन देश को बासी, मधुकर कही समझाओ सोह दे, बुझती साचना हासी। को है जनक कौन है जननी, कौन नारी कौन दासी, कैसे बरन भेस है कैसो कही रस में अभिलाषी। पावे गो पुण्य कियो आपनो, पावे गो पुण्य कियो आपनो, जोरे करेगो गासी, सुनत मौन है रहे बावरी, सूर सबे मति नाशी। ठीक है, तो यहाँ पे जब उद्धव गोपियों से कहते हैं कि तुम्हें निर्गुण ब्रह्म की उपासना करनी चाहिए, तो वो कहती हैं कि निर्गुण ब्रह्म होता क्या है। लिखा है कि हम नहीं जानते कि निर्गुण गुण कौन से देश के वासी है, निर्गुण कौन देश को वासी, हम नहीं जानते कि ये जो निर्गुण है वह कौन से देश के वासी हैं। मधुकर कही समझाओ सौदे बुझती सास ना आसी। और वो कहती है कि तुम हमें समझाओगे क्या, तुम तो तुम हमें समझाओगे कि ये तुम जो कह रहे हो क्या वो सच है? को है जनक, कौन है जननी, कौन नारी को दासी। और तुम ये जो कह रहे हो निर्गुण ब्रह्म, हमें तो ये भी नहीं पता कि इनके जनक कौन है यानी कि इनके पिता कौन है, जननी यानी कि इनकी माता कौन है, कौन इनकी पत्नी है और कौन इनकी दासी है। कैसा बरन भेष है कैसो कहीं रस में अभिलाषी, इनका कैसा वेशभूषा है, इनका कैसा वर्ण है, ठीक है। और कैसे हम अगर इस भक्ति को करेंगे, निर्गुण ब्रह्म की भक्ति करेंगे, तो कैसे हमें हमें अभिलाषा, अभिलाषा यानी कि हमें रस की प्राप्ति होगी, हमें जो चाहिए है, हमें जो श्री कृष्ण चाहिए क्या वो हमें इन सबसे मिलेंगे। पावे गो पुण्य कियो आपनो, जोरे करोगे गासी, सुनत मौन है रहो बावरी, सूर सबे मतिनाशी। और वो कह रहे कहती हैं कि क्या तुम पागल हो गए हो जो तुम हमसे कहते हो कि हम निर्गुण ब्रह्म की भक्ति करें, ठीक है। चलो इसकी व्याख्या है। गोपियां भ्रमर की अन्योक्ति से उद्धव को संबोधित करते हुए कहती हैं कि हे उद्धव, क्या तुम बताओगे कि तुम्हारा वह निर्गुण ब्रह्म किस देश में है? और हम तुमको शपथ दिलाकर सच सच पूछ रहे हैं कि कोई हंसी मजाक नहीं कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे वो क्या कह रही है कि तुम बताओगे जो तुम हमसे कह रहे हो कि निर्गुण ब्रह्म की भक्ति करो, तो क्या ये सब सही है? क्या ये हम, मैं तो जानती नहीं, हम तो जानते ही नहीं कि निर्गुण ब्रह्म है कौन। आगे लिखा है तुम ये बताओ कि उस निर्गुण का पिता कौन है, उसकी माता का नाम क्या है, उसकी पत्नी और उसकी दासियों का नाम क्या है, उसका रंग कैसा है और उसकी वेशभूषा कैसी है और उसकी किस रस में रुचि है, ठीक है। फिर लिखा है गोपियां उद्धव को चेतावनियां देती हुई कहती हैं कि हमें तुम्हें मेरी सभी बातों का ठीक ठाक उत्तर भी देना होगा, यही सही बात है। यदि सही बात बताने में जरा भी छल कपट करोगे तो तुम्हें तुम्हारे किए का फल अवश्य ही मिलेगा, ठीक है। यहाँ वो क्या कह रही उद्धव से, अगर तुम हमारे साथ छल कपट करोगे तो तुम्हें तुम्हारे किए का फल अवश्य ही मिलेगा। सूरदास जी कहते हैं कि गोपियों के ऐसे प्रश्नों को सुनकर ज्ञानी उद्धव ठगे से रह गए। जो जो उद्धव कैसे थे, बहुत ज्यादा ज्ञानी थे। जब उन्होंने गोपियों से ऐसी बात सुनी तो वो भी ठगे से रह गए और उनका सारा ज्ञान गर्व अनपढ़ गोपियों के सामने सब कुछ उनका नष्ट हो गया, ठीक है। किसी को कोई डाउट है इस दोहे में? ठीक है, चलो डाउट है किसी को तो जल्दी से पूछो, वरना हम लोग अगला दोहा करते हैं। याद रखना जो दोहे में आपको व्याख्याएं पढ़ाई जा रही है, ठीक है, इन्हीं से ही आपको क्वेश्चन आंसर्स पूछे जाएंगे। अगला दोहा है हमारा, या ये हमारा अगला है, ठीक है, और हमारा ये अंतिम दोहा है, यानी कि सूरदास के पद में जितने भी दोहे थे वो हम लोग पढ़ चुके हैं। अब दोहा है, संदेशो देवकी सो कहियो, संदेशो देवकी सो कहियो, हो तो धाई तिहारे सुत की, दया करत ही रहियो, यद्यपि देव तुम जानती उनकी।
यद्यपि देव तुम जानती उनकी तव मोहि कही आवे, प्रात होत मेरे लाल लड़े वो माखन रोटी भावे। तेल उबटन अरु तातो जल ताही देख भजी ताजे, जोई जोई मांगत सोई सोई देत क्रम क्रम करी के न्याते। सूर पथिक सुन मोहि रैनी दिन, सूर पथिक सुन मोहि रैनी दिन, बड़े रहत उर सोच, मेरो अलग लड़े तो मोहन रह रहे करत सकोच। अब इस दोहे में कवि बता रहे हैं कि जो माँ यशोदा होती हैं वो एक संवाद वाहक से कहती हैं, एक संवाद वाहक से कि तुम मेरा ये संदेश जाके देवकी को दे दो। वो कहती हैं कि मेरा एक संदेश है और तुम्हें उनसे कहना है देवकी से कि भले ही मैं तुम्हारे पुत्र की दाई हूं, मतलब कि भले ही मैंने तुम्हारे पुत्र को सिर्फ पाला है, बल्कि मैं तो उसकी माँ ही हूं और मैं तुमसे कुछ ऐसी बातें कहना चाहती हूं और मैं तुम्हें बताना चाहती हूँ कि मेरा जो पुत्र है वो कैसा है। तो भले वो पुत्र, भले ही वो तुम्हारा पुत्र है, लेकिन उसको पाला तो मैंने ही है। कहती है कि प्रातः हो तो मेरे लाल लड़े और माखन रोटी भाव, कि सुबह सुबह मैं अपने पुत्र को लाड़ दे लाड़ करती थी और उसे माखन रोटी खिलाती थी, तेल उपटन लगाती थी, ठीक है। साथ ही साथ उसे क्या होता था, तेल उपटन और तातो जल यानी कि उसको गर्म जल से डर लगता था और मैं उसे तरह तरह की बातें देके उसे नहलाती थी, ठीक है। इसकी व्याख्या है, यशोदा जी श्री कृष्ण की माता देवकी को एक पथिक के द्वारा संदेश भेजती हैं और कहती हैं कि कृष्ण तुम्हारा ही पुत्र है, वह मेरा पुत्र नहीं है, तो मैंने तो बस उसका पालन पोषण किया है और और मैं तो सिर्फ उनकी सेविका हूँ। यद्यपि तुम उसकी आदतें तो जानती ही होगी, फिर भी मेरा मन है कि मैं तुमसे उसके उनके बारे में कुछ कहूँ। जैसे सुबह होते ही मेरे लाडले श्री कृष्ण को माखन रोटी अच्छी लगती है और वह तेल उबटन और गर्म पानी को बिल्कुल भी पसंद नहीं करता है, ठीक है। फिर लिखा है, अतः इन वस्तुओं को देखकर ही वो भाग जाते हैं। उस समय वह जो कुछ मांगते हैं वह मैं उसे वह सब दे देती हूँ। अब यहाँ पे क्या बात हो रही है, जो श्री कृष्ण हमेशा से माँ यशोदा के पास रहते हैं, अब एक वक्त के बाद वो अपनी माँ के पास यानी कि देवकी के पास चले जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो माँ यशोदा है वो देवकी को बताती है कि श्री कृष्ण को क्या क्या पसंद है और उन्हें क्या क्या पसंद नहीं है। अंत में वो कहते हैं, सूरदास जी कहते हैं कि यशोदा पथिक से अपने मन की दशा व्यक्त करती हुई कहती हैं कि मुझे तो दिन रात यही चिंता रहती है कि मेरा लाडला श्री कृष्ण अभी तुमसे कुछ मांगने में बहुत संकोच तो नहीं करता होगा, ठीक है। तो इस पूरे दोहे में आपने देखा होगा कि ये दोहे सूरदास जी के द्वारा लिखे गए होंगे। याद रखना, इन दोहों की व्याख्या आपको बतानी है और संदर्भ प्रसंग सहित बतानी है। बेटा ये up board में ही है, आपके एग्जाम में या आपके सिलेबस में, और ये एग्जाम में आना है, ठीक है। याद रखना, कवि का कवि परिचय लिखना है और प्रसंग लिखना है, संदर्भ लिखना है, उसके बाद आपको दोहों की व्याख्या करनी है, ठीक है। तो मुझे उम्मीद है कि ये क्लास आपको पसंद आई होगी। तब तक के लिए हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। अपना ध्यान रखिए, बाय बाय, टेक केयर।